हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों। आज भैया कच्चा चिट्ठा अपन खोलने वाले हैं Histogram का, और इसके लिए अपने को तीन सवालों के जवाब देने पड़ेंगे जो कि यहाँ मैंने लिख के रखे हुए हैं। पहली बात तो what is Histogram, उसके बाद उसको कैसे, how to construct that histogram respectively, उसके बाद when to use, कब इसका इस्तेमाल करना सही होगा, इसका जवाब भी मिलना जरूरी है। और उसके बाद एंड में भैया थोड़ा बोनस पॉइंट की तरफ से मैं बताने वाला हूं आपको कुछ उसके टाइप्स के बारे में, जो उसके वेरिएशंस अवेलेबल हैं वो भी अपन यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं भैया इन तीनों सवालों का जवाब देना विद रिस्पेक्टिव विजुअल रिप्रेजेंटेशन। बड़ा ही सिंपल आपके सामने रखूंगा मैं। तो अगर Histogram के बारे में अपने को जानना है तो सबसे पहले अपने को दो डायमेंशंस के बारे में जानना बहुत जरूरी है। ये दो डायमेंशन के ऊपर ही सारा खेल जो है वो खेला जा रहा है। यहां आपका एक्स होगा और यहां पे आपका वाई होगा, बराबर है। ये दो डायमेंशंस आपके यहाँ पे आ चुके हैं, ये आपके यहाँ पे मौजूद हैं, ठीक है। तो अब इसके ऊपर आपका Histogram बनता है, मतलब क्या कि इसको आप एज ए एरिया डायग्राम देख सकते हो। एक एरिया डायग्राम जो है आपका इस जगह पे बनने वाला है, जिसमें भैया आप रेक्टेंगल शेप्स का यूज करने वाले हो, बार्स का एक तरीके से आप यूज करने वाले हो, और वो जो रेक्टेंगल शेप्स हैं वो आपको बताते हैं अबाउट the frequency और occurrence of a particular atom in interval. तो अभी जितनी भी सारी बातें भैया मैंने आपके सामने रखी हैं उनको जरा मैं विजुअली आपके सामने पेश करना चाहूंगा एक बड़े ही सिंपल एग्जाम्पल के साथ, यानी कि मैं आपको हाउ इसका भी जवाब जो है अभी यहाँ पे देने वाला हूं। तो देखो सिचुएशन बड़ा सिंपल सा है। मैं किसी भी एक स्कूल में किसी भी एक क्लास में घुस गया, कोई भी क्लास पकड़ लो, 1 2 3 4 5, कोई भी क्लास पकड़ लो, उसमें कुछ बच्चे होंगे, बराबर है, कुछ काउंट ऑफ स्टूडेंट्स होगा, और उन्होंने एक एग्जाम अटेम्प्ट किया और वहां से मार्क्स जनरेट किए हैं। यहां तक सिचुएशन आपको समझ में आ गई है। अब यही जो डेटा मेरे पास आया है उसको मैं Histogram पे कैसे कंस्ट्रक्ट करता हूं वो अभी मैं आपको बताने वाला हूं। तो भैया एक्स जो एक्सेस रहती है अपनी, when specifically we are talking about histogram, तो यहां पे अपनी क्लास इंटरवल्स मेंशन रहती है। क्या रहती है? कुछ क्लास इंटरवल्स मेंशन रहती है। जैसे मैं यहां पे मार्क्स ले लेता हूं, 0 से 10, फिर 20, फिर 30, फिर 40, 50, 60, 70, थोड़ा और आगे ले लेते हैं 80, 90, और ये 100 तक चला गया भाई मैं, बराबर है। एक्स एक्सिस का तो भैया मामला सेट कर दिया, लेकिन वाई एक्सिस बड़ा सुना सुना पड़ा है, चलो उसको भी जरा भर देते हैं। इसको अपन बोलते हैं फ्रीक्वेंसी एक्सिस जब अपन Histogram के रिस्पेक्टिव में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ काउंट लिख देता हूं, जैसे मान लो 5, यहाँ पे 10, यहाँ पे 15, यहाँ पे 20, यहाँ पे 25, फिर उसके बाद यहाँ पे लेट से 30, इस तरीके से, ठीक है। तो अब यही चीज मैं यहाँ पे रिप्रेजेंट करूंगा कि कितना काउंट जो है वो आपके रिस्पेक्टिवली इन इंटरवल में प्रेजेंट है, काउंट ऑफ स्टूडेंट्स जिनके मार्क्स इस इंटरवल में लाई करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जो मेरे जो हैं, you can see, जो 0 और 10 के बीच में मार्क्स लाने वाले सिर्फ 5 स्टूडेंट्स मेरे मौजूद है, तो वो 5 का काउंट आपको यहाँ पे दिखाई दिया। तो this way you are able to understand the data with the help of histogram, ठीक है। उसके बाद अभी 10 और 20 के बीच में लेट से कितने हैं मेरे पास, 10, दस स्टूडेंट है, लेट्स कंसिडर दैट वे. उसके बाद ट्वेंटी और थर्टी के बीच में पाँच ही है, थर्टी से फोर्टी के बीच में लेट्स से पंद्रह है, तो यहाँ तक चला जाएगा, ठीक है। फोर्टी से फिफ्टी के बीच में लेट्स से बीस है, फिर उसके बाद फिफ्टी से सिक्सटी के बीच में पाँच है, फिर वापस सिक्सटी सेवेंटी के में पाँच है, सेवेंटी एट्टी में फिर कितने मेरे दस हैं, इस तरीके से मान लो। फिर एट्टी नाइन्टी में मेरे वापस पाँच है, नाइन्टी से हंड्रेड में भी पाँच है, इस तरीके से। ओके, अब इसमें मैंने रैंडमली कुछ भी काउंट यहाँ कंसिडर किया है जस्ट टू डेमोन्स्ट्रेट, इलस्ट्रेट कि भैया आखिरकार मामला जो है Histogram के जरिए कैसा दिखने वाला है। तो आई होप अभी आप रिलेट कर पा रहे होंगे मेरे वो स्टेटमेंट जो कि मैंने ये एग्जांपल देने से पहले बताए थे। यानी कि ये जो भी आपका एक्स वाई का एरिया यहाँ पे दिख रहा है आपको, उसमें मैं कहीं ना कहीं कुछ एक एरिया डायग्राम की तरह बनाने वाला हूं जहां पे मेरे पास रेक्टेंगुलर पीसेस या शेप्स रहने वाले हैं, और ये जो मेरे पास रेक्टेंगल शेप्स हैं इनकी जो हाइट है it will be proportional to the frequency, it will be proportional to the frequency. अब यहां पे फ्रीक्वेंसी यानी कि अपना जो काउंट है वो दस स्टूडेंट का है, तो ये क्या अपने को बताने की कोशिश कर रहा है कि दस और बीस के बीच में टेन स्टूडेंट्स लाए करते हैं। ये वाला क्या बताने की कोशिश कर रहा है भैया कि थर्टी और फोर्टी इस मार्क्स रेंज में आपके फिफ्टीन स्टूडेंट्स लाई कर रहे हैं। तो एक तरीके से वो फ्रीक्वेंसी बता रहा है, वो काउंट बता रहा है, that is where we can use this histogram. ज्यादातर तौर पे अगर आपको समराइज करना होगा चीजों को, बराबर, एक समराइज फॉर्म में अगर आपको अपने डेटा को देखना है, पहले तो हमने देखा एकदम ही रॉ डेटा, बराबर है, फिर अपन आए टेबल के ऊपर। अब टेबल से भी बेहतरीन रूप में अगर समराइज्ड फॉर्म में अगर आपको डेटा को देखना है तो ये आपके पास बहुत ही बढ़िया ऑप्शन अवेलेबल है। अगला फंडा निकल के आता है भैया कंपेयर। आप देख सकते हो आपके सामने नमूना रखा हुआ है मैंने। अगर आपको कंपेरिजन करना है तो यहाँ पे अपने को पता चल जाता है कि फोर्टी और फिफ्टी इस मार्क्स रेंज में जो है, इस इंटरवल में सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स लाई करते हैं एज कंपेयर टू अदर्स। तो यहीं पे आप कंपेयर कर सकते हो अपने रिजल्ट्स को। उसके बाद मोस्ट फ्रीक्वेंट, यस, जैसे मैं बात कर रहा था मोस्ट फ्रीक्वेंट, इसकी, इसके बारे में भी आपको जानकारी मिलती है कि मोस्ट फ्रीक्वेंटली अकर्ड इंटरवल कौन सा है, फिर उसके बाद लीस्ट फ्रीक्वेंटली, ये सारी जो चीजें हैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन नॉलेज जो है यहां से Histogram से आप जस्ट एक देखने से ही आप गेन कर सकते हो, समझ सकते हो डेटा को। उसके बाद प्रोबेबिलिटी, यस, एक तरीके से Histogram जो है वो आपको अपने डेटा की प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का आइडिया प्रोवाइड कराने की कोशिश भी करता है। Now coming up to the very important thing, types. इसके भी भैया विविध विविध प्रकार हैं Histogram के। पहला है यूनिफॉर्म Histogram. चलो मैं आपको सीधा सीधा भैया इसका जो मतलब है डायग्राम के जरिए बताने की कोशिश करता हूं। मैंने बना दिए दो अपने प्लॉट, बराबर है, एक्स वाई, इसके अंदर मैं अपना Histogram जो कि यूनिफॉर्म नेचर का रहने वाला है, यूनिफॉर्म Histogram, वो बनाने वाला हूं। तो वो कैसा होगा, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से वो रहने वाला है।
आप समझ पा रहे हो कि इसे यूनिफॉर्म क्यों कहा जा रहा है? Because यहाँ पे जितनी भी इंटरवल्स हैं उनका जो भी हाइट है, उस रेक्टेंगल का जो भी हाइट है वो ऑलमोस्ट एक दूसरे से मिलता जुलता है। कोई एकदम ड्रास्टिक डिफरेंस आपको यहाँ देखने को नहीं मिलेगा। आपको ऐसा सिनारियो देखने को नहीं मिलेगा कि यहाँ पे सबसे बड़ी हाइट है और यहाँ पे छोटी सी कुटिया बना दी, मतलब एक बहुत बड़ा स्काई स्क्रैपर और यहाँ पे एक छोटी सी कुटिया बना दी, फिर वापस से आपको एक और बड़ा देखने को मिल जाएगा, फिर यहाँ ऐसा, फिर यहाँ ऐसा, ऐसा नहीं है। तो ये नॉन यूनिफॉर्म है। ये क्या है? नॉन यूनिफॉर्म है। और ये यूनिफॉर्म है क्योंकि लगभग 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 जो है सेम फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो आपको यहाँ पे यूनिफॉर्म जो है देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आते हैं बायमोडल। बायमोडल Histogram क्या होता है? यहाँ पे बायमोडल Histogram में आपको विजुअली कैसा दिखने वाला है वो मैं आपको बता देता हूँ। विजुअली आपको सिचुएशन जो है वो कुछ ऐसी दिखाई देगी। Somewhat in this way you will see the visual situation. आप बात समझ पा रहे हो कि यहां पे आपको दो पीक्स दिखाई देंगे, दो पीक्स क्लियरली ये क्या दिखा रहे हैं, दो ग्रुप्स को ग्रो, दो ग्रुप्स को दिखाने की जो है कोशिश यहां पे बायमोडल Histogram के जरिए की जाती है। You can see distinctly two different groups of your respective data that you have provided for this histogram is visible in the bimodal histogram. Simple. उसके बाद आता है सिमेट्रिक। सिमेट्रिक तो बड़ा सिंपल सी बात है यार। देखो सिमेट्रिक में क्या है, ये एक ऐसा है फंडा जो कि आपने कई बार देखा होगा, ये शेप आपने कई बार देखा होगा, कुछ इस तरीके से जो है आपको सिमेट्रिक Histogram दिखाई देंगे। तो अभी अगर आप ऑब्जर्व करोगे भैया ये जो डॉटेड लाइन बनाई है इसका जो लेफ्ट साइड ऑफ Histogram है it is almost equal to और same as you can say that of the right one, इसीलिए इसको क्या बोला गया है, सिमेट्रिक। ये आपका सिमेट्रिक Histogram है। और यही कुछ विविध विविध प्रकार टाइप्स जो है Histogram के आपके सामने रख दिए, सवालों का जवाब दे दिया है। I hope इस वीडियो के जरिए Histogram क्या होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया होगा इस वीडियो को लाइक कीजिए, उससे भी ज़्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.